फंगल इन्फेक्शन की समस्या में इस पाउडर का उपयोग किया जाता है। जैसे कि अगर किसी के स्किन यानी त्वचा पर फोड़ा, फुंसी, दांत, खाज, खजुली की समस्या है तो वहाँ पर भी ये आप पाउडर स्किन पर अप्लाई कर सकते हैं।
जैसे
कि अगर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा खुजली की समस्या रहती है तो वहाँ पर भी आप अपने बॉडी पर ये पाउडर अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब हम आपको बताते हैं और इस पाउडर का उपयोग किस प्रकार के एंटी फंगल इन्फेक्शन की समस्या में आप ये पाउडर उपयोग कर सकते हैं। इस पाउडर को और कौन सी दिक्कत, कौन सी समस्या, किस प्रकार की बीमारी रहती है या फिर किस प्रकार की समस्या रहती है, तब आप इस पाउडर का उपयोग कर सकते हैं। इसको एक दिन में कितनी बार लगाना होता है, कौन ये पाउडर लगा सकता है, कौन नहीं लगा सकता, किस प्रकार के एंटी फंगल इन्फेक्शन में आप इस पाउडर का उपयोग अपने स्किन पर कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी देंगे। जैसे कि आपको पता होगा गर्मी का टाइम चल रहा है या गर्मी का टाइम हो या फिर ठंडी का टाइम हो, आपको ये देखने को मिलता है कि आप अगर टाइट कपड़ा पहन लेते हैं, टाइट कपड़ा पहनने की वजह से गर्मी में क्या होता है, पसीना होता है, पसीने की वजह से वहाँ पर खुजली होने लगती है, फोड़ा फुंसी की समस्या हो जाता है।
जैसे
कई बार आपने देखा होगा टाइट कपड़ा पहनने की वजह से आपको दाद का प्रॉब्लम हो जाता है, जैसे कि कांच में हो गया टाइट कपड़ा पहनने की वजह से, या फिर आप अपने हाथ में देखा होगा आपके कंधे के बाजू के साइड में इन्फेक्शन की समस्या हो सकता है, यानी दांत खाज खजुली की समस्या आपको काफ़ी दिन से, काफ़ी लंबे समय से दांत खाज खजुली की समस्या बना रहता है।
आपको
ये आपके कंधे पे हो सकता है, आपके हाथ में हो सकता है, आपके पैर में हो सकता है, आपके पैरों के उंगलियों के बीच में हो सकता है, आपके एड़ी में हो सकता है, यानी आप अगर आपके बॉडी में पर अगर फंगल इन्फेक्शन की समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये पाउडर स्किन पर अप्लाई करने के लिए दिया जाता है फंगल इन्फेक्शन की समस्या में।
कहीं
जैसे कि अगर आपके शरीर में कहीं पर दांत खाज खजुली या फिर फंगल इन्फेक्शन की समस्या रहता है तो आपको ये देखा गया होगा अपने बॉडी में कि आपको वहाँ बहुत ज़्यादा खुजली की समस्या होती है, आप बार बार खुजलाते रहते हैं, उसकी वजह से आपके स्किन पर रेडनेस की समस्या आ जाता है और कभी-कभी देख देखा होगा उसमें से पस भी निकलने लगता है और बहुत ज़्यादा पेन सा होता है, बहुत ज़्यादा एक तरीके से हम कह सकते हैं अगर जो आपका स्किन है आपके कपड़े से टच होता है तो काफ़ी ज़्यादा पेन की समस्या यानी दर्द की भी समस्या होता है। तो इन सारी समस्याओं को ये पाउडर जड़ से ठीक करने का काम करता है। डॉक्टर के द्वारा इन सारी समस्याओं में ये पाउडर प्रेस्क्राइब किया जाता है, यानी मरीज को स्किन पर अप्लाई करने के लिए बताया जाता है डॉक्टर के द्वारा।
जैसे
जैसे कि अगर फंगल इन्फेक्शन के कारण आपके बॉडी में जलन, खुजली, ईचिंग या फिर दाद खाज खजुली की समस्या है, तब इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये पाउडर स्किन पर अप्लाई करने के लिए दिया जाता है। जैसे कि अगर किसी के बॉडी पे दांत खाज खजुली की समस्या रहती है, आपको पता होगा दाद कई प्रकार के दाद का समस्या अगर किसी के स्किन पे रहता है तो हम एक प्रकार से ये आपको बताना चाहते हैं कि दाद किसी भी प्रकार का अगर आपको दाद की समस्या है तो ये दाद की समस्या को भी ठीक करने का काम करता है डॉक्टर के द्वारा। ये दाद की समस्या में भी प्रेस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि अगर आपके स्किन पर कोई कीड़ा मकोड़ा काट लिया है, उसकी वजह से अगर आपके स्किन पर रेडनेस की समस्या आ गया है या फिर आपको खुजली की समस्या हो जाता है। कई बार क्या होता है, कोई कीड़ा मकोड़ा काट लेता है तो वहाँ पर आपने देखा होगा फफोले से एकदम पड़ जाते हैं और जैसे कि छोटे छोटे दाने भी हो जाते हैं और आप बार बार वहाँ पर खुजली करने लगते हैं तो इससे इन्फेक्शन और बढ़ने की समस्या हो जाता है। तो आप इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये पाउडर स्किन पर अप्लाई करने के लिए दिया जाता है। चलिए अब हम आपको इस पाउडर के डोज के बारे में बताते हैं। ये पाउडर आपको एक दिन में कितनी बार यूज़ करना होता है। जैसे कि ये पाउडर डॉक्टर के द्वारा दिन में दो से तीन बार आप अपने स्किन पर लगाने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। जैसे कि ये पाउडर लगाने से पहले आप अपने हाथ को डिटॉल या साबुन से अच्छी तरीके से धुल लें। धुलने के बाद में आप अपने हाथ को एक प्रकार से साफ तौलिया में पोंछें और जिस आपने स्किन पर यानी जहां पर आपको इन्फेक्शन की समस्या है स्किन पर, वहां पर ये पाउडर लगाने से पहले उस स्किन के पर्टिकुलर एरिया को भी अच्छे से वॉश कर लें, यानी वहां पर अच्छे से साफ़ कर लें। साफ़ करने के बाद में ये पाउडर आप अपने स्किन पर अप्लाई करें जहां पर आपको इन्फेक्शन की समस्या है। चलिए अब हम आपको इस पाउडर के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। जैसे कि इस पाउडर का कोई भी खास साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है, बट अगर आपको ये पाउडर स्किन पर अप्लाई करने के बाद में अगर आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत ये पाउडर आप अपने स्किन पर लगाना बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से तुरंत संपर्क करें। इसके अलावा अगर आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है और कोई परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist से आप संपर्क करें, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन लें। कभी भी आप कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन आप अपनी मर्ज़ी से उपयोग ना करें।